Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. मैं नीति सक्सेना आज आपको बताऊंगी sweet potato ornamental vine के बारे में। आपको सुनकर के अजीब लग रहा होगा ना कि Sweet potato जो है उसको ornamental vine के लिए भी उगाया जाता है। खाने के लिए तो काम में लेते ही हैं शकरकंदी, Sweet potato, लेकिन इसकी जो ये वाइन है ना इसको केवल ऑर्नामेंटल यूज़ होता है, यानी कि डेकोरेट करने के लिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कितनी खूबसूरत है ये वाइन। ये बेल है, क्रीपर है, यानी इसको ऊपर भी चढ़ा सकते हैं, नीचे भी चढ़ा सकते हैं। और इसकी लीव्स का आप कलर देखिए कितना खूबसूरत नियॉन कलर है इसकी लीव्स का, बहुत ही प्यारी लगती है। इसको जगह जगह आप डेकोरेट कर सकते हैं। आपके बालकनी के अंदर कहीं रेलिंग के ऊपर चढ़ा दीजिए, कोई पेड़ लग रहा हो उसके ऊपर चढ़ा दीजिए। आप इसको ग्राउंड कवर के लिए, आप इसको कवर करने के लिए लगा सकते हैं। किसी प्लांट के नीचे जो है आप लगा दीजिए तो पूरा गमला भर जाएगा। बहुत ही खूबसूरत लगती है ये। इसमें एक और ब्राउन कलर लीव्स वाला भी ornamental vine होती है जिसके बारे में मैं वीडियो डाल चुकी हूँ। आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं वो वैसे कलर की होती है, पर ये कलर की मेरे पास नहीं थी तो मैं ये भी लेकर के आई हूँ। तो सोचा आपके लिए इसका वीडियो शेयर कर दूँ और इसको भी दिखाऊँ कि ये देखिए कितना प्यारा इसका शेप है इसकी लीव्स का। जैसे इंग्लिश आईवी प्लांट जो होता है ना उसकी जो लीव्स होती हैं लगभग कुछ कुछ वैसा ही है, ट्रायंगल शेप है इसकी लीव्स का, बहुत ही सुंदर। और सबसे अच्छी बात इसका कलर, ये देखिए ये बेबी लीफ है इसकी कैसे बंद हो रही है, बिल्कुल कैसा शेप दिख रहा है देखिए आप। ये खुल जाएगी जब कितना बढ़िया लगेगी, बहुत ही प्यारी लग रही है अभी भी। तो चलिए सबसे पहले इसकी बात करते हैं लोकेशन की, कि आपको इसको रखना कहाँ है। आप इसको परचेस करके लाएंगे तो इसको आप वहाँ रखें जहाँ इसको हल्की हल्की वाली सनलाइट मिलती रहे, जैसे कि सुबह दस बजे तक की और या फिर शाम के पाँच बजे के बाद की, यानी उगते सूरज और डूबते सूरज की सनलाइट देंगे तो ये बहुत ही प्यारा इस तरह से ग्रो करेगा। गर्मी की तेज़ धूप से इसको बचाना है, वरना इसके पत्ते जल जाएंगे और ये प्लांट जो है ख़राब हो जाएगा। इसके अलावा आप इसको सर्दी में आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं, क्योंकि ये सर्दी में जो है नरम नरम जो धूप होती है ना उसको ये झेल लेगा आराम से। अगर आप इसको सनलाइट नहीं देंगे तो इसका जो कलर दिख रहा है ना आपको, ये कलर नहीं आएगा। फिर आप कहेंगे कि वो कलर नहीं आ रहा जो नर्सरी में था। इसको तो फ्रेंड्स मैंने देखिए पॉट में लगा रखा है, लेकिन आप इसको इस तरह से पॉट के अलावा हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। तो उस तरह से क्या होगा कि ये हैंगिंग बास्केट में से इस तरह से बाहर की तरफ नीचे लटक के आएगा तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इसके अलावा आप इसको जैसे मैंने इसमें लगा रखा है ना पॉट में, तो पॉट में जब आप लगाएंगे तो इसको आपको सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये क्लाइंबर है। तो इस वजह से क्या होगा कि इसको चढ़ाने के लिए इसको या नीचे लटकाना है आप तो आप इसमें कुछ भी मत लगाइए, पर पॉट में लगाना है आपको तो इसमें आपको इस तरह से लगाना पड़ेगा मॉस स्टिक या कॉयर स्टिक, तो उससे क्या चारों तरफ ये लिपट जाएगा। तो ये प्लांट जो देखने में बहुत इस तरह से बुशी बुशी और खूबसूरत लगेगा। फर्टिलाइज़र की अगर मैं बात करूं तो इसकी पत्तियों का अगर आपको कलर अच्छा सा बना के रखना है तो आप इसके अंदर एन पी के नाइनटीन नाइनटीन आप केमिकल फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। और वैसे केमिकल फर्टिलाइज़र के मैंने और भी वीडियोस डाले हैं तो कोई सा भी दे सकते हैं आप, पंद्रह पंद्रह दिन में देते रहिए तो प्लांट की खूबसूरती बनी रहेगी। चलिए अब बात कर लेते हैं पानी की। इसमें पानी आपको ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, जैसे भी बाकी सारे प्लांट में हम करते हैं, क्योंकि ज़्यादा पानी देंगे तो फंगल इन्फेक्शन इसमें हो सकता है।
मॉइस्ट रहनी चाहिए मिट्टी, थोड़ी सी मॉइस्ट का मतलब होता है थोड़ी सी ठंडी ठंडी रहनी चाहिए, सौगी नहीं होनी चाहिए मिट्टी बिल्कुल भी। ये देखिए, अब मिट्टी की बात कर रहे हैं तो पॉटिंग मिक्स बहुत ही आराम से सिंपल सा बना सकते हैं कोई सा भी। मैंने इसमें एक पार्ट गार्डन सॉइल लिए, एक पार्ट इसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया है और एक पार्ट मैंने इसमें रिवर सैंड लिया है, यानी ड्रेन अच्छे से बनाने के लिए। तो उससे क्या होगा कि पानी अच्छे से ड्रेन होगा, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनाना है तो इसमें क्या होगा, फंगल इन्फेक्शन के चांसेस नहीं रहेंगे बिल्कुल भी। आप इसमें कोकोपीट अगर आपके पास है तो वो भी मिला सकते हैं, सॉफ्ट मीडियम बन जाएगा तो प्लांट और भी अच्छे से ग्रो करेगा। जैसे Sweet potato के अंदर नीचे राइजोम बनते हैं, Sweet potato बनता है नीचे, ऐसे ही इसमें भी जब प्लांट पुराना होता है तब इसमें भी राइजोम बनता है, बिल्कुल वैसे ही छोटे छोटे। लेकिन पर यह कि इसको खाने के काम में नहीं लेते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि इसको खा नहीं सकते, खा सकते हैं, लेकिन ये एडिबल प्लांट के तौर पर नहीं उगाया जाता है, इसको ऑर्नामेंटल प्लांट के तरीके से उगाया जाता है, केवल शो के लिए उगाया जाता है, पर खाएंगे तो इससे नुकसान बिल्कुल भी नहीं होगा। विंटर सीज़न में आप इसको बिल्कुल भी फर्टिलाइज ना करें, क्योंकि विंटर सीज़न इसका डोमेंसी पीरियड होता है, तो आप देंगे भी सही तो ये प्लांट उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा बिल्कुल भी, क्योंकि ये उसके रेस्ट करने का टाइम है, सोने का टाइम है, तो उस समय आप इसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करिए। देखिए कितनी खूबसूरत लीव्स है ना, इसीलिए तो ये ऑर्नामेंटल प्लांट है और केवल सजाने के लिए उगाया जाता है। बिल्कुल नियॉन पोथोस जो होता है ना, फाइलोडेंड्रॉन भी होता है नियॉन, बिल्कुल उसकी तरह का इसका कलर है। और ये देखिए इसमें ये जो है ना, इसमें रूट्स निकली हुई होती हैं, जैसे कि मनी प्लांट वगैरह में होती हैं, तो नोड्स एरिया जो होता है इसका, वहाँ से इसकी रूट्स निकल के आती हैं। तो अगर आप इसको नीचे ज़मीन पे छोड़ देंगे तो ये रूट्स ज़मीन में चली जाएंगी और ये क्रीपर की तरह भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि ये सर्दियों में मरेगा नहीं बिल्कुल भी, ज़्यादा इसको न्यूट्रिशन मिलेगा ज़मीन से, तो आप ज़मीन में छोड़ सकते हैं इसको सर्दियों में। ये देखिए इसमें ये नोड्स हैं, बिल्कुल जैसे मनी प्लांट में होती है ना, नोड्स एरिया वो होता है फ्रेंड्स जहाँ पर रूट्स निकलती हैं और लीव्स भी निकलती हैं, तो इसीलिए आप इसको कटिंग से आराम से लगा सकते हैं। यानी तीन चार नोड्स आप इसमें से ले लीजिए और कट कर दीजिए और उसके बाद आप इसको ग्रो कर लीजिए मिट्टी के अंदर अलग से दूसरे पॉट में। ज़्यादातर इस तरह से वाइन प्लांट जो होते हैं ना, ये इस तरह के होते हैं, इनको कटिंग करके आराम से लगाया जा सकता है और ये बहुत ही ईजीली अपनी रूट्स जो है ग्रो करते हैं। आप चाहें तो कटिंग पहले कोकोपीट में लगा लीजिए, जब रूट्स आ जाएं तो आप उसके बाद दूसरे पॉट में शिफ्ट कर दीजिए। ये देखिए इसकी नोड्स हैं, आप चाहें तो इसकी जो टिप्स होती है ना, ये वाली जो टिप्स है ऊपर से, यहाँ से भी इसको काट सकते हैं बार बार अगर आपने इसको पॉट में लगा रखा है। तो होगा क्या कि इससे क्या ये बुशी हो जाएगा आपका प्लांट और नई नई नीचे से ब्रांचेज आएंगी। ये देखिए ये टिप है, इस टिप को आप ऊपर से काट दीजिए तो नई ब्रांचेज आने से आपके जो पॉट में आपने प्लांट लगाया काफ़ी घना घना दिखेगा। जैसे कि मेरा आपको दिख रहा है ये प्लांट, ये देखिए कितना अच्छा से घना घना हो रहा है, क्योंकि मैंने इसको उसमें हैंगिंग बास्केट में नहीं लगाया है। सर्दी में इसको जो है प्लांट को बचाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये डोमेंसी पीरियड में होता है, ग्रोथ होती नहीं इसकी, तो कई बार ये बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो ऐसे टाइम पे जब आपको लगे कि प्लांट मरने वाला है, ख़त्म होने वाला है, तो पहले से ही इसकी एक दो यहाँ से कटिंग काट लें और कोकोपीट में या पानी में लगा दीजिए। तो उससे क्या होगा कि एक प्लांट आपका मर भी जाएगा तो दो प्लांट बचे रहेंगे, क्योंकि नर्सरी में ये यदा कदा ही मिलता है, कभी कभार ही मिलता है। या फिर आप इसको मिट्टी में से बाहर निकाल के अगर दो तीन प्लांट आपको अलग अलग दिख रहे हैं तो सेपरेट करके इनको लगा सकते हैं। प्लांट को थोड़ी सी हवादार जगह पर रखिए, थोड़ी सी सनलाइट दे दीजिए और पानी बिल्कुल लिमिट में दीजिए तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसकी कटिंग लगा रखी है पानी के अंदर, तो इस तरह से आप इसको पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। बिल्कुल वैसे ही तरीका है जैसे कि मनी प्लांट वगैरह का होता है, फाइलोडेंड्रॉन भी पानी में लग जाते हैं आराम से। तो पानी में तो खैर बहुत सारे प्लांट लगते हैं। मैंने दो वीडियो पानी में उगने वाले प्लांट के ऊपर डाले हैं, उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा अगर आपको देखना है तो। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर लीजिए। Bye bye.